आज जो हमने चंदीगड मेर चुनाव में देखा वो सिर्फ एक असंविधानिक या गैर कानूनी चीजी नहीं थी बलकि राष्ट्र द्रो था देश द्रो था अपनी हार को सामने देख बीजे पी ने शडियंत्र रचे आज जो हमने चंदीगड मेर चुनाव में देखा वो सिर्फ एक असंविधानिक या गैर कानूनी चीजी नहीं थी बलकि राष्ट्र द्रो था देश द्रो था आज जो हमने फर्जी वाड़ा जो गैर कानूनी काम जो इल्लीगालिटी चंदीगड मेर चुनाव में देखी है उसे सिर्फ और सिर्फ राष्ट्र द्रो राष्ट्र द्रो कहा जा सकता है आप सब यह बात जानते हैं कि मेर के चुनाव में 20 वोट इंडिया गटबंदन के पास थे और मात्र 16 वोट भारतिय जन्ता पार्टी के पास थे पंदरा और साथ में अगर मैं एक और अन्य वोट भी जोड़ दूँ जहां 20 वोट आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के इंडिया गटबंदन के पास थे वहां गटबंदन का जीतना इंडिया अलाइंस का जीतना तैय था और अपनी हार को सामने देख बीजेश पार्टी नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखके रहे है योस 24